स्वागत है आप सभी का Online Prep में। आज के इस Reasoning के क्लास में हम लोग सॉल्व करेंगे सेट नंबर थर्ड और ये Reasoning के प्रैक्टिस सेट की तीसरी क्लास होगी, जिसमें हम लोग बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न करेंगे। क्लास को अंत तक देखिएगा और आप सभी को पता है कि Reasoning बहुत ही स्कोरिंग सब्जेक्ट है और अगर आप इसके कुछ क्वेश्चंस जो आज कराए जाएंगे जो कि आपके प्रैक्टिस हैं और कुछ इसमें क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर में आए हुए भी हैं, तो इसकी इंपॉर्टेंस को देखते हुए क्लास को एंड तक जरूर देखें। और आपको बार-बार बताया गया है कि अगर आप इसकी पीडीएफ विद आंसर की देखना चाहते हैं, नोट्स चाहते हैं और हेल्प चाहते हैं तो आप ऐप या वेबसाइट पर विजिट कर कर हमारे प्राप्त कर सकते हैं। बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं आज के सेट का प्रश्न संख्या एक पहली है और इसमें दिया गया है दिए गए विकल्पों में से संबंधित अक्षर, शब्द और संख्या को चुनिए। यहां पर जैसे ही इस तरह का क्वेश्चन आपके सामने आए, अल्फाबेट से ये एनालॉगी का प्रश्न होगा। यहां पर आपको यही बताना है और आप लोग आंसर भी गेस करेंगे। जो संबंध इन दोनों टर्म में है वही संबंध इसके अगले दोनों टर्म में होगा। अब इसको कैसे सॉल्व करते हैं, इसके कई अलग-अलग तरीके हैं। पहले आपको ये देखना होता है, सबसे आसान तरीका होता है कि इस टर्म का पहला लेटर यानी इस वर्ड का पहला लेटर और इसका पहला, इसके बीच की आप तुलना कर दें, इसके बीच के अंतर को देख लें, इससे शुरुआत आप कर सकते हैं। इसी से आपका क्वेश्चन अगर आप इतना समझ लेते हैं तो आपका बहुत हद तक आपको शुरुआत मिल जाएगी। अब यहां पर आपको देखना होगा कि एस के बाद यहां ओ आया है, यानी पीछे हो रहा है, यानी कुछ माइनस हो रहा है। अगर आपको फिर भी ना समझ में आए और आप सभी लोग साथ ही साथ आंसर भी करते रहें प्लीज, जिससे कि आपको और पेन पेपर लेकर बैठे सॉल्व भी करते रहें। अब यहां पर अगर आप इसको ऐसे लिख लेते हैं तो आपका काम और आसान हो जाएगा थोड़ा सा समझने में। अगर आप देखें प्लेस वैल्यू एस की क्या है, ओ की क्या है, उसका अंतर भी कर सकते हैं। अगर नहीं याद आ रहा है कोई बात नहीं, आप देखेंगे यहां से ओ के बाद आता है पी, क्यू, आर और चौथा लेटर है एस, यानी इस तरीके से आप सब में देखेंगे एन के बाद एम के बाद एन आता है, एन के बाद ओ, पी, क्यू, फिर आर। यानी इस तरीके से देखने को हमें क्या मिल रहा है कि चार लेटर जो है, अगर इस, इस यहां से पीछे से हम देखें तो इन सब में चार लेटर या चार संख्या अधिक है या चौथा लेटर है, इस तरीके से समझ सकते हैं। यानी चार माइनस हो रहा है। आप चाहे इधर से अगर देखेंगे तो प्लस हो रहा है और अगर एस से ओ की तरफ आएंगे तो माइनस फोर हो रहा है। यानी जैसे ही आपने इतना कर लिया, बस आपको इस पे अप्लाई कर देना है और अप्लाई करते ही आपका आंसर आपके सामने होगा। जैसे ही माइनस फोर करेंगे आप तो हो जाएगा जी, एफ, डी और ई, और आप इसकी तुलना कर पाएंगे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। आते हैं अगले क्वेश्चन पे, आपके स्क्रीन पे है क्वेश्चन नंबर सेकंड है, इसका आंसर आप सभी लोग करेंगे।
और इसमें क्या पूछा गया है, इसमें भी आप देख सकते हैं कुछ उसी प्रकार की चीजें हैं, लेकिन ये भी क्वेश्चन सेम ही है, लेकिन यहाँ पर नंबर का यूज किया है, यानी न्यूमेरिकल वैल्यूज है। आप देखेंगे यहाँ पर तीन तीन जो टर्म है, तीन तीन संख्याएं हैं, जैसे 11, 121 और यहाँ पर 110। वही संबंध यहाँ पर आप देखेंगे 15, 225 और 210। यानी इससे क्या पता चल रहा है कि तीन तीन, यानी जो संबंध इन तीनों में लेटर्स में है, यानी सॉरी यहाँ पे तीन संख्याओं में है, वही इन तीन में होगा, और वैसा ही संबंध इस ऑप्शन में से किस संख्या का हो रहा है वो हमें बताना है। आप सभी लोग इसके आंसर को प्रयास करेंगे, सॉल्व करके देखेंगे इसमें क्या हो रहा है। बहुत ही आसान है। अगर हम इसको सॉल्व करने पे आए तो देखेंगे कि 11 से 121 कैसे हुआ है, फिर 110 कैसे हुआ है, 15 से 225 कैसे हुआ है, 210 कैसे हुआ है। फिर अगला जो होगा वो ऑप्शन हमारा राइट आंसर होगा, जिसमें इसी तरीके का संबंध या इसी तरीके का रिलेशन दिखेगा। अब देखेंगे 11 से 121 कैसे हुआ है, जब 11 का स्क्वायर होगा, ऑब्वियस सी बात है 121 आ जाएगा। अब 121 से 110 कैसे आया होगा, जब हम 111, 121 में ही 11 का क्या कर दें, घटा दें या 11 से माइनस कर दें 11, तो 110 आ जा रहा है। सेम उसी तरीके से अगर हम यहाँ देखें 15 का स्क्वायर करेंगे तो 225 हो जाएगा, और इस 225 में ही माइनस कर देंगे 15 तो 210 आ जाएगा। यानी हो क्या रहा है कि स्क्वायर करके फिर उसी संख्या से माइनस कर दिया जा रहा है। अब ये किस पे अप्लाई होगा, आप सभी लोगों को आंसर मिल गया होगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। 18 का करेंगे तो आ जाएगा आपका 324, फिर इसमें से 18 माइनस कर देंगे तो आ जाएगा 306। राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। यहां पर मैं आपको यह भी बताने की कोशिश कर रहा हूं कि आपको प्रश्न कैसे मिलेंगे आपके एग्जाम में, क्या लॉजिक लगाना है, ये इसलिए ये क्लास इंपॉर्टेंट है। तीसरा देखेंगे आप सभी लोग, अब यहां पर आपके शब्द हैं स्वप्न का यानी ड्रीम का जो संबंध रियलिटी वास्तविकता से है, वही लॉजिक का तर्क संगत का किससे होगा। यानी जब इस तरीके के प्रश्न आए तो बहुत आसानी से किया जा सकते हैं, बहुत इजी है, उम्मीद है आप सभी लोग आंसर करेंगे। स्वप्न ड्रीम यानी यहां पर जो आप सपना देख रहे हैं वा, वास्तविकता यानी जस्ट उसके ऑपोजिट, तर्क संगत लॉजिक और उसका जस्ट ऑपोजिट क्या होता है, वो होता है मिथ यानी मिथ्या। राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए यानी भ्रम भी आप कह सकते हैं, तर्क संगत या भ्रम की स्थिति या मिथ्या की स्थिति। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, तीसरा का ए हो जाएगा। अब आते हैं अगले प्रश्न पे। निम्नलिखित प्रश्नों में दी गई संख्या श्रृंखलाओं में से कौन सी एक संख्या सही नहीं है। अब इस जो अगले चार अगले दो क्वेश्चन होंगे, प्रश्न संख्या चार और पांच, उसमें आपको ये बताना है कि इस श्रृंखला में जो श्रृंखला दी गई है इसमें कौन सा एक लेटर जो है या कौन सा एक जो संख्या है, कौन सा एक नंबर है वो जो है सही नहीं है, टर्म सही नहीं है। तो इसके लिए आपको फिर वही इनके बीच के अंतर को ढूंढना पड़ेगा। आप सभी लोग इसका आंसर करें एक बार प्लीज।
अब जब इसके अंतर को आप यहाँ पर लिख लें अगर, और एग्जाम में आपको इतना टाइम मिलता है, आराम से आप लिख कर एक एक अच्छे से समझ कर तभी आंसर करें। यहाँ पर आप इन सबके अंतर को निकाल लें एक बार, इससे काम आसान हो जाएगा। दो और छः के बीच का अंतर है चार, छः और अठारह के बीच का अंतर है बारह, और फिर अठारह और बत्तीस के बीच का अंतर है चौदह, फिर बत्तीस और पचास के बीच का अंतर है अठारह, फिर इधर आप आएंगे बाईस। इस तरीके से आप देखेंगे सीरीज पे सीरीज लग रही है, यानी हो क्या रहा है कि जो ये अंतर है फिर इनके बीच के अंतर को देखते हैं। आप यहाँ पे देखेंगे चार चार बारह के बाद यहाँ पर, हाँ बारह के बाद चौदह है, यहाँ पे दो हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे बाकियों में चार चार का अंतर दिखेगा, यहाँ पे दो का हो जा रहा है, इसका मतलब है कि यहाँ पर कुछ डिफेक्ट है। तो इसमें गलत क्या हो जाएगा, गलत संख्या जो हो जाएगी वो छह हो जाएगी। अब यहाँ पर ये पूछा गया है सिर्फ कि कौन सी संख्या सही नहीं है, तो इस श्रृंखला में छह जो है वो सही नहीं है। और अगर यहाँ पे क्या रहता तो सही हो जाती, तो उसको भी अगर हम देखें यहाँ पर एक एक नजर में, तो अगर हमें यहाँ पर लाना पड़ेगा दस, यानी इनके बीच का अंतर दस लाना पड़ेगा। अगर यहाँ पे आठ रहता, ये दस हो जाता, तो सबके बीच का अंतर चार हो जाता, इस तरीके से। और ये आठ होता तो यहाँ पे छह हो जाता इन दोनों के बीच, फिर इसके बीच का भी अंतर चार हो जाता। यानी राइट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे गलत पूछा है तो ऑप्शन ए। अगला प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, देखते हैं कौन लोग हैं जो इस प्रश्न को समझ रहे हैं और सबसे पहले आंसर कर रहे हैं। मैं आंसर सबका देखते जाऊंगा, चाहे वो आप अभी देख रहे हो या बाद में देखें। यहां पर आप देख सकते हैं 541, 514, 312, 743, 945 और 816 है। यहाँ पे ध्यान आपको जो देना है वो ये देना है कि ये संख्या जो है पहले बढ़ रही थी, फिर घट गई, फिर बढ़ गई, फिर यहाँ पे घट गई। इसका मतलब हो जाएगा कि इसमें कुछ जोड़ घटाना नहीं हो रहा है, इसमें कुछ अलग लॉजिक लग रहा है। अब वो लॉजिक क्या है वो आपको ढूंढना है। जल्दी से आप सभी लोग आंसर करें। यहां पर आपको ये देखेंगे, एक पैटर्न देखेंगे। वो पैटर्न क्या होगा कि जो लास्ट की दो संख्याएं हैं इनको जोड़ने पर तीसरी संख्या आ जा रही है, यानी इन लास्ट की दो संख्याओं का योग ही तीसरी संख्या है। जैसे पांच जो है चार प्लस एक से बना है, यानी चार प्लस एक पांच हो गया तो ये पांच लिखा है। यही लॉजिक आपको इसमें भी दिखेगा, चार प्लस तीन सात, उसी तरीके से चार प्लस पांच नौ। लेकिन यहां पर आप आखिरी टर्म में देखेंगे, आखिरी जो टर्म है इसमें छह प्लस एक सात होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे आठ लिखा है। इस प्रकार से गलत क्या हो जाएगा, जो सही नहीं है वो ऑप्शन सी है। ये लॉजिक आपको समझना है। आते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न और भी सिंपल है, निम्नलिखित में से उस विकल्प को चुनिए जो अन्य तीन से भिन्न है।
अब आपको ऑप्शन सिक्स का आंसर करना है। खेल मैदान में होता है, स्क्रीन सिनेमा दिखाई जाती है स्क्रीन पे, मंच पे नाटक होता है, मिटाना पे क्या रबड़ होता है, तो ये क्या हो जाएगा, ये बाकियों से भिन्न हो जाएगा और बाकी जो है वो एक दूसरे से यानी सिमिलरिटी है बाकी में। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सातवें पे आते हैं, सातवें का आप सभी लोग आंसर करेंगे। थ्री टू बत्तीस, इकतालीस लिखा है, बासठ चौवालीस लिखा है, छियालीस, अट्ठाईस, तैंतीस, छप्पन। अब यहाँ पर हमें यही बताना है कि इनमें कौन सा जो पद है, टर्म है, ऑप्शन है, वो अन्य तीन से भिन्न है। आप सभी लोग जवाब दें। सेवंथ का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, यहाँ पर आपको एक लॉजिक भी समझना होगा, यहाँ पर हो क्या रहा है बेसिकली। राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन डी। लेकिन प्रश्न ये है कि सर वो कैसे रहा है। जब इस तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए तो आप अंतर भी देख सकते हैं, ऑड इवन भी देख सकते हैं, और ये तभी पॉसिबल होता है जब आप अधिक से अधिक प्रैक्टिस सेट सॉल्व किए रहते हैं। यहाँ पर हम ये देखेंगे कि इन दोनों संख्याओं का जो, जो संख्या है, अगर इनको इंडिपेंडेंटली स्वतंत्र रूप से जोड़ा जाए, तीन प्लस दो, चार प्लस एक, तो पांच आ रहा है। उसी तरीके से यहाँ पे जोड़ा जाए तो आठ, छह प्लस दो, चार प्लस चार, आठ, यानी कि जो दोनों लेटर हैं इन दोनों को जोड़ने पर संख्या जो है, इनका जोड़ जो है वो बराबर हो जा रहा है। यहाँ पे भी आप देखेंगे दस हो जाएगा, चार और छह आठ, दो और आठ दस हो जाएगा। यहाँ पे तीन और तीन छह हो जाएगा और छह और पांच ग्यारह हो जाएगा। ये भिन्न हो जा रहा है, इसलिए ऑप्शन डी सही जवाब है। अगला प्रश्न है ब्लड रिलेशन से। उम्मीद है आप लोग इसको जरूर प्रयास करेंगे, आंसर भी देंगे। एम जो है पी का पुत्र है। जब भी एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आए तो आपको शुरू करते ही लिखते भी जाना है, इससे काम आसान हो जाएगा। एम जो है पी का पुत्र है, पी का पुत्र है यानी पी जो होगा बड़ी जनरेशन में आ गया, यानी ऊपर है, पी के नीचे एम है, पुत्र है तो यहाँ पे आप प्लस लगा लें समझने के लिए। उसके बाद लिखा है क्यू जो है पोती है ओ की, ठीक है, ओ की पोती है, अभी हमें नहीं पता, जो कि पी का पति है। ओ जो है ओ का पति हुआ, ओ जो है पी का पति है, ये पति हो गया, ये पत्नी हो गई, ये इनका पुत्र हो गया, इनकी पोती जो है वो क्यू है, जो कि हो सकता है इसी की बेटी हो। अब यहां पर इस तरीके से आपने बना दिया। अब आपका कुछ भी पूछा जाए, कोई भी प्रश्न हो, आप उसका जवाब दे पाएंगे। पूछा गया है एम ओ से किस प्रकार संबंधित है, यानी एम और ओ के बीच का रिलेशन पूछा गया है। तो ये आप सभी को पता है कि ये किस क्या रिलेशन हो जाएगा, तो पुत्र का हो जाएगा, क्योंकि ये पिता और ये पति पत्नी है ओ पी और ये उनके पुत्र हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। यहां पर ये ध्यान रखिएगा, जितना नीचे आता जाएगा यानी कि ये इनकी जनरेशन है, इनके वारिस है, जितना ऊपर जाएगा तो वो रिलेशन हो जाएगा। इस तरीके से बनाने से यही फायदा होता है। आते हैं अगले प्रश्न पे। एक बहुत अच्छा प्रश्न आपके स्क्रीन के सामने है, उम्मीद है इसको समझते हुए आप सभी लोग आंसर करेंगे।
लड़कों की एक पंक्ति में अमर बाएं से सातवां है, एक लड़कों की पंक्ति है, ये इस तरीके से मैं बना दे रहा हूं। बाएं से मतलब यहाँ पे लेफ्ट और राइट भी आप लिख लें समझने के लिए। और मान लेते हैं इसी पे कहीं पर अमर जो है ये ए अमर है, ये सातवें स्थान पे है। फिर कहा गया है कि विवेक दाएं से जो है, राइट से जो है बारहवें स्थान पे है। मान लेते हैं ये विवेक है और बारहवें स्थान पे है। अब यहाँ पे कहा गया है, कंडीशन दी गई कि यदि वे अपने स्थान को बदल लेते हैं, यानी ए यहाँ पे आ जाता है और वी यहाँ पे आ जाता है, मान लेते हैं ये इंटरचेंज कर ले रहे हैं अपने स्थान को, हो, होगा क्या कि अमर अब जो है अब वो बा, बाएं से बारहवां स्थान हो जाएगा उसका। अब अमर का जैसे ही अमर ये सातवां था, अब यहाँ पे आएगा तो बाईसवां स्थान हो गया और बाईस और राइट से बारहवां होगा ही। इसमें होता क्या है, जब आप एक व्यक्ति के दोनों साइड से आपको उसका स्थान पता चल जाए तो दोनों को जोड़ दिया जाता है, बारहवां स्थान सॉरी बाईसवां स्थान और बारहवां स्थान जोड़ के जो आएगा चौंतीस, उसमें से एक माइनस हो जाता है क्योंकि उसी व्यक्ति को दो बार गिना गया रहता है, इस वजह से तो तैंतीस हो जाएगा। राइट आंसर आप देखेंगे option C will be the right answer, option यहाँ पे आप टिक करेंगे। इस तरीके से आपके प्रश्न पूछे जाते हैं। इसमें ध्यान रखिएगा जब वही पंक्ति की बात आती है तो पंक्ति में ये लॉजिक, ये कंसेप्ट लगाया जाता है। अगले प्रश्न पे आते हैं, बहुत इजी सा है। निम्नलिखित विकल्पों में से उस शब्द को चुनिए जो दिए गए शब्दों के अक्षर का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता। एग्जाम में इस तरीके के क्वेश्चन को अंत तक जरूर पढ़ें और आप देखेंगे इम्पैशनेबल लिखा है, इससे कौन सा वर्ड नहीं बनाया जा सकता है। तो हम देखेंगे इम्पैसिबल बनाया जा सकता है, इम्पॉसिबल भी बनाया जा सकता है क्योंकि सारे लेटर दिख रहे हैं, डबल एस भी मिल जाएगा, आई भी मिल जाएगा, बी। इम्पैसिव जो है ये नहीं बनाया जा सकता है क्योंकि इस इम्पैसिव वर्ड में वी का यूज हुआ है और वी इसमें है ही नहीं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी, ये नहीं बनाया जा सकता, बाकी बनाए जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, ऐसा हम लोगों ने पिछले भी सेट में किया था, दिए गए विकल्पों में से कौन सा निम्नलिखित शब्दों का सार्थक क्रम है, यानी ये क्रम में हमें दर्शाना। ये चीजें हैं, यानी कुछ क्रियाएं हैं, कार्य करना, सुनना, विश्लेषण करना, अवलोकन करना, निर्णय करना, यानी निर्णय लेना भी हो सकता है इसको। अब इसको किस क्रम में हम करेंगे, तो आप एक बार जरूर इस पर सोचें, पॉज करके भी आप इसको सोच कर जवाब दें। सबसे पहले हम लोग जब सुनने से भी पहले हम लोग उस पर ध्यान देते हैं, अवलोकन करते हैं। तो शुरुआत होगी चार से। अवलोकन किया हमने यानी ध्यान दिया, फिर सुना हमने, ध्यान से सुनना उस चीज को, सुनने के बाद हमने उसके बारे में और विश्लेषण और उसको तोड़कर समझने की कोशिश की, तीन हो गया। उसके बाद हमने निर्णय लिया कि किया जाए या ना किया जाए, फिर हमने कार्य किया। इस तरीके से ऑप्शन बी जो हो जाएगा वो राइट आंसर हो जाएगा।
आते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। बारहवां प्रश्न, उम्मीद है आप सभी लोग कर पाएंगे। आप देख सकते हैं ये एक टेबल है और इस टेबल में कुछ संख्याएं दी गई हैं। जब भी इस तरीके के एग्जाम में क्वेश्चन आए आपको ये देखना है कि इसमें हॉरिजॉन्टली हो रहा है या वर्टिकली, यानी क्षैतिज हो रहा है या ऊर्ध्वाधर रिलेशन है। तो उससे पता कैसे चलता है, जो संख्या लास्ट में बड़ी हो जाए इसका मतलब है कि इसमें जो लॉजिक लग रहा है वो इसी तरीके का ऊर्ध्वाधर है, परपेंडिकुलर है, वर्टिकल है, ठीक है। अब यहां पर आपको बताना है एक चार सात से सत्ताईस कैसे हो जा रहा है, दो पांच आठ संख्या अड़तीस कैसे हो जा रहा है, और अगर हो रहा है जो भी कंसेप्ट है तो तीन छह और नौ को मिलाकर फिर यहां पर क्या होगा। तो बहुत ही आसान सा प्रश्न है, उम्मीद है आप लोग आंसर कर पाएंगे और इसको प्रयास करें आप सभी लोग। चार और सात जो है आप मल्टीप्लाई करें, four multiply by seven, four seven जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट में से जब वन माइनस कर देंगे तो आ जाएगा ट्वेंटी सेवन। इसी तरीके से फाइव दूसरे पे हम देख रहे हैं, फाइव मल्टीप्लाई बाई एट हो जाएगा फोर्टी, फोर्टी में से माइनस वन माइनस टू कर देंगे, देखिए यहाँ पे टू लिखा है तो क्या आ जाएगा, जो ऊपर है ये माइनस हो रहा है, जो ये बीच में दो संख्या है इनका गुणा हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है। सेम हम तीसरे में कर देंगे, six multiply by nine fifty four हो जाएगा, माइनस थ्री कर देंगे फिफ्टी वन आ जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन बी। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन और इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट है, तेरहवां है प्रश्न। यहाँ पे देखेंगे three star five star six को लिखा गया है nine two five three six, two star four star nine को लिखा गया है फोर वन सिक्स एट वन। अब इसमें हो क्या रहा है, जो रिलेशन जो कंसेप्ट इसमें लगा है वही कंसेप्ट हमें तीसरे में भी लगाना है, जिससे कि हमारा उत्तर आ सके। यहां पर आप देखेंगे कि ये जो हो रहा है सारी संख्या नौ पच्चीस छत्तीस, इससे ये पता चल रहा है कि जरूर स्क्वायर हो रहा है। बिना स्क्वायर के ये सारे जो स्क्वायर है संख्याएं वो नहीं आ सकती हैं। यानी तीन का स्क्वायर हुआ है तो नौ लिख दिया गया है, पांच का स्क्वायर पच्चीस होगा उसको यहाँ लिख दिया गया, छह का स्क्वायर छत्तीस होगा इसको, यानी सारी संख्याओं का स्क्वायर करके और एक ही साथ लिख दिया गया, जोड़ा नहीं गया, ध्यान रखिएगा। तो अब हम आते हैं सातवें, इस वाले में सात का क्या हो जाएगा उनचास, फोर नाइन लिख दिया, एट का हो जाएगा सिक्सटी फोर चौसठ, दस का हो जाएगा सौ। अब ये संख्या जो है ये मैच कर रही है ऑप्शन डी से, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, चौदहवां है प्रश्न संख्या, यदि सफेद को नीला कहा जाए। बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत इजी है। इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो लोग सॉल्व नहीं किए रहते हैं पहले उन्हें बस दिक्कत आती है और किसी को नहीं।
नीले को लाल कहा जाए, लाल को पीला कहा जाए, पीले को हरा कहा जाए, हरे को काला कहा जाए, काले को बैगनी कहा जाए और बैगनी को नारंगी कहा जाए, तो मनुष्य के खून का रंग कैसा है? तो मनुष्य के खून का रंग होता है लाल, और लाल को क्या कहा जाए? पीला कहा जाए। जो ये लाइन है, ये लाइन हमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है। तो हम क्या करेंगे, राइट आंसर करेंगे टिक पीला, ऑप्शन सी। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन बहुत ही इजी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस तरीके से भी क्वेश्चन आपसे कोडिंग डिकोडिंग में पूछे जाएंगे। अगर बैट को लिखा जाता है वाई जेड जी, तो कूट भाषा में सिख को क्या लिखा जाएगा? यानी आप इस तरीके से लिख सकते हैं, बी ए टी को लिखा गया है वाई जेड जी, तो हमें सिख को लिख क्या लिख सकते हैं जो इसी लॉजिक पर आए। तो यहां पर हो क्या रहा है, बी का जस्ट ऑपोजिट होता है वाई। अब ये ऑपोजिट क्या है आप लोग Reasoning में जानते हैं, जैसे ए का ऑपोजिट जेड है, बी का वाई है, सी का एक्स है। इसका मतलब ये होता है कि जो 26 संख्याएं होती हैं टोटल, सॉरी 26 लेटर है, 13 लेटर के सामने 13 लेटर लिख दिए जाते हैं अपोजिट, वही अपोजिट संख्या हो जाती है। ये आपको पढ़ाया गया है ऐप पे क्लासेस में। अब यानी ये इनका जस्ट ऑपोजिट हो रहा है, बस आपको यहाँ पर भी ऑपोजिट इसका जो विपरीत विपरीत जो अक्षर होते हैं वो लिख देना है। एस का जो विपरीत अक्षर होगा वो एच होता है, हम लोग याद करते हैं हाई स्कूल एच एस। और आप में से जो लोग अभी तक नहीं समझ पा रहे हैं ये मैं क्या कह रहा हूं उसको एक बार मैं बता दूं, यहाँ पर कुछ लोगों को प्रॉब्लम हो सकती है। देखिए अगर मैं यहाँ पे लिखूं A B C D E F G H I J K L M और N O P Q R S T U V W X. अब ये जो एक दूसरे के सामने आपको संख्या दिख रही है यही एक दूसरे की ऑपोजिट है, और इनको याद करने का भी ट्रिक बताया गया था क्लास में, आपने पढ़ा होगा तो बहुत इजीली कर पाएंगे। वही जैसे एस का जो है आप यहाँ देखिए सिख हमें ढूंढना है एस आई सी के, तो एस का ऑपोजिट क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए एस का ऑपोजिट एच हो जाएगा, एच लिख दिया हमने। आई का ऑपोजिट are हो जाएगा, सी का ऑपोजिट एक्स हो जाएगा और के का ऑपोजिट क्या हो जाएगा, पी हो जाएगा। तो एच आर एक्स पी और एच आर एक्स पी जो है वो हमारे इस ऑप्शन में जरूर होगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी। तो ये लॉजिक लगा है, ये आप सभी को ध्यान रखना है। आते हैं सोलहवें नंबर प्रश्न पे, दिशा से संबंधित है। जब भी दिशा का प्रश्न आए आपको तुरंत नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट ये आपको डायग्राम बना लेना है।
अजय अपने घर से 15 किलोमीटर पश्चिम की ओर गया, यानी कि अजय जो है अपने घर से, मान लेते हैं उसका जो इनिशियल पॉइंट था जहां से वो चलना शुरू किया यहां था, यहां से वो पूर्व की ओर, सॉरी पश्चिम की ओर लिखा है, पश्चिम की ओर वो 15 किलोमीटर गया, मान लेते हैं ये 15 किलोमीटर। फिर हुआ क्या, वो आगे बाएं मुड़ा, बाएं जब कोई व्यक्ति इस साइड जा रहा है तो उसका बाएं नीचे की तरफ होगा, बाएं मुड़ा और 20 किमी चला, बाएं मुड़ा इस तरीके से और 20 किलोमीटर चला। उसके बाद वो पूर्व की ओर मुड़ा और 25 किलोमीटर चला। पूर्व का मतलब आप ईस्ट देख सकते हैं, ईस्ट यानी यहाँ पे कुछ 25 किलोमीटर। फिर वो आखिर में बाएं मुड़कर उसने 20 किमी दूरी तय की, यानी फिर यहाँ से वो मुड़ा और 20 किलोमीटर गया। अब वो अपने घर से कितनी दूरी पे है, यानी जहां से उसने शुरुआत की, यहां से वो चलना शुरू किया। अब ये ये जो डॉटेड लाइन है इसका डिस्टेंस कितना होगा, तो आपको ये देखना है कि ये 15 किलोमीटर जो डिस्टेंस है और ये टोटल 25 है, इतना 15 वो चला ही था। अब उसके घर से जो रिमेनिंग है, जो शेष है, वो बचता है 10 किलोमीटर, और 10 किलोमीटर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन 16 का जो हो जाएगा वो डी हो जाएगा। आते हैं अगले प्रश्न पे, बहुत ही इजी, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। अगर एक कोड में, किसी निश्चित कोड में डॉटर को जो है T E R D A U G H लिखा जाता है, तो एप्टीट्यूड को क्या लिखा जाएगा, यानी जो रिलेशन उसमें है वही इसमें सेम है। तो डॉटर में देखेंगे आप सभी लोग लास्ट का टी ई आर जो है वो आगे आ जा रहा है, टी ई आर। तो इसका मतलब क्या होगा कि जो एप्टीट्यूड का यू डी ई होगा वो आगे आ जाएगा यू डी ई, बाकी शेष वैसे ही। तो जैसे ही आपने इतना काम कर दिया, अब आपका काम आसान हो गया। यू डी ई जो है ये सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन बी में दिख रहा है। आप इस तरीके से भी इसका आंसर कर सकते हैं। डिटेल में चाहें तो पूरा भी लिख सकते हैं। लास्ट का D A U G H जो है उसके पीछे लिख दिया जाएगा, यानी यहाँ पर A P T I T ये हो जाएगा, तो ये राइट आंसर हो जाएगा। आते हैं अगले प्रश्न पे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एक अच्छा क्वेश्चन है, इसमें नए तरीके से इसमें आपको आंसर देना है। किसी निश्चित कूट भाषा में पिक को O Q H J B D J E लिखा जाता है, तो उस कूट भाषा में फ्लैट को किस प्रकार लिखा जाएगा। अभी तक हम लोग देख रहे थे कि जितना कोडिंग में जितने लेटर थे उतने ही डिकोडिंग में, यानी उसका जो कोड बन रहा था उतने ही थे। जैसे पिक का चार ही था, लेकिन अब चार के बदले आठ हो गया। इसी प्रकार से फ्लैट का भी जो कोड बनेगा वो आठ लेटर का होगा। तो अब क्या कंसेप्ट लग सकता है, आप सभी लोग जल्दी से इसका आंसर गेस करें एक बार प्लीज।
तो यहाँ पर हो क्या रहा है, आपको ये समझने की जरूरत है, जो P है उसके पहले का एक अक्षर और बाद का एक अक्षर, आई के पहले का एक अक्षर, बाद का एक अक्षर, इसी कंसेप्ट से ये कोड बना है। कैसे समझिए इसको। P से पहले क्या आता है, O, O लिखा गया, उसके बाद क्या आता है, Q, O Q। I से पहले आता है H, बाद में आता है J, यानी जो लेटर दिया गया है उससे एक पहले क्या लेटर है और एक बाद का अक्षर यहां पर प्रयोग किया गया। उसी तरीके से हम F में करेंगे, F से पहले क्या आता है, E आता है, F के बाद क्या आता है, G आता है। ई जी करते ही हमारा काम आसान हो जाएगा। इसको हटा देंगे क्योंकि ये मैच नहीं कर रहा है, बाकी तीन ऑप्शन मैच कर रहे हैं। L का आप देखेंगे, हाँ यहाँ पे सही है, आप लास्ट से भी कर सकते हैं। लास्ट में आप देखें यू और एस, यू टी से पहले you, sorry यहाँ पे आएगा एस टी यू, तो एस यू आ रहा है, तो सू जो है सिर्फ किसमें है, ए और सी में, तो ये भी एलिमिनेट हो गया। अब पूरा आप कर लीजिए, इसको कर लीजिए, ए से पहले जो होगा वो जेड आएगा, ए के बाद बी आएगा, तो यहाँ पे बी एस एस यू, या आप चाहें पूरा कर दें, एल के लिए के एम है, तो क्या हो जाएगा राइट आंसर 18 का ऑप्शन ए हो जाएगा। यानी इस तरीके के भी प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। आते हैं 19वें प्रश्न पे। 19वां दिया गया, दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनिए जो अनुक्रम को पूरा करे। इस क्वेश्चन मार्क की जगह क्या संख्या होगी, आप लोग जल्दी से इसका आंसर करें। 2, 8, 18, 32 और 50। जल्दी से आप सभी लोग आंसर करें क्वेश्चन नंबर 19 का। सेम वही मैंने बताया, जब संख्या धीरे बढ़ रही हो इसका मतलब है जरूर इनमें कुछ अंतर है, और वो अंतर कुछ इस प्रकार से होगा। 2 और 8 के बीच का 6, 8 और 18 10, 18 और 32 जो है वो 14, फिर उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर 18। अब अगला क्या होगा वो कैसे पता चलेगा, इस पे सीरीज पे सीरीज लग रही है, यानी फिर हमें इसका बीच का अंतर देखना है। 6 और 10 के बीच का अंतर 4 है, इसके बीच का अंतर 10 14 4 है, 4 है। अब अगला क्या होगा, वो 22 हो जाएगा क्योंकि इसके बीच का तभी 4 होगा, और 50 प्लस 22 जो है जोड़ेंगे तो 72 यानी 72 आ जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन बी। और जो लोग ऑप्शन बी कर रहे हैं उनका राइट आंसर है। आते हैं इस सेशन के और इस सेट के आखिरी प्रश्न की ओर, और ये प्रश्न आपके स्क्रीन के सामने है। 5, 11, 23, 47 और 95। अगला जो टर्म है वो क्या होगा, ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप सभी लोग आंसर करेंगे। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। इसमें आप देखेंगे अंतर ढूंढेंगे तो आपको पहले एक बार 6 का दिख जाएगा, फिर इसके बाद थोड़ा अजीब होता जाएगा, 11 का हो जाएगा, फिर उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे तो 4 और 2 24 का हो जाएगा, फिर इसमें अंतर ढूंढने जाएंगे तो शायद अंतर ना मिल पाए, तो क्योंकि इसमें कंसेप्ट ही दूसरा लग रहा है। मैं देखना चाहता हूं कितने लोग इसका आंसर पहले बताते हैं और सही बताते हैं।
पाँच के बाद ग्यारह हो गया, तेईस हो गया, सैंतालीस हो गया, पंचानवे। बेसिकली हो क्या रहा है, जो पहले की संख्या है उसका उसको दुगना करके एक जोड़ दिया जा रहा है। जैसे पाँच है, दुगना करके एक जोड़ देंगे तो पाँच गुणे दो दस और ग्यारह, ग्यारह का दोगुना करेंगे बाईस हो जाएगा, बाईस में एक जोड़ देंगे तेईस, तेईस का दोगुना करेंगे तेईस गुणे दो छियालीस हो जाएगा, फोर्टी सिक्स प्लस वन क्या हो जाएगा, सैंतालीस हो जाएगा। सैंतालीस का नाइन्टी फाइव है, सैंतालीस का आप करेंगे नाइन्टी फोर हो जाएगा। उसी तरीके से नाइन्टी फाइव का जब आप करेंगे तो आपका हो जाएगा वन नाइन्टी प्लस वन जुड़ जाएगा तो one ninety one, right answer option D हो जाएगा। ये भी ध्यान देना है कि सीरीज में इस तरीके का भी कंसेप्ट यूज होता है, दो गुना तीन गुना भी हो जाता है तो समझ में आ जाता है जब आप ऐसे प्रश्न पहले किए रहते हैं। उम्मीद है आज का प्रैक्टिस सेशन और ये Reasoning का इंपॉर्टेंट सेट आप लोगों को समझ में आया होगा, हेल्पफुल लगा होगा। आगे और क्लासेस चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, और साथ ही साथ आपको हेल्प के लिए हमारे ऐप पे Previous Year Paper और आपको कंटेंट नोट्स ये सब मिलेगा, उस पर आप जाकर विजिट कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care and keep watching.